नमस्कार दोस्तों, आज बहुत ही सौभाग्य की बात है कि मैं तो अब तक अ, मैं यूपी से हूँ और यूपी में मैं सुना था कि आयरन लेडी मुख्यमंत्री सुश्री मायावती जी को ही कहा जाता, लेकिन मैं यहाँ पे तो डायमंड लेडी के पास बैठा हूँ कि जिसकी परिकल्पना ही नहीं कर सकते हैं। इन्होंने आर्म मतलब पंजे लड़ाया और पंजे में ना जाने मतलब भारत के लिए कितने गोल्ड मेडलिस्ट हैं और कितने गोल्ड लाए, इसका कोई हम परिकल्पना नहीं कर सकते और मुझे तो पता ही नहीं है इनके बारे में। मैं खुद इनके जुबान से ही चाहता हूँ कि ये कुछ बताएं। हमारे बीच में है पंजाब, आज जालंधर पंजाब, शेरे पंजाब लोग कहते हैं। पंजाब का जब नाम आता है तो शेर का नाम आता है, तो शेर शेर ही नहीं होता है, शेर की जगह शेरनी भी अपने आप को शेर ही समझती है। तो ऐसे धरती पे हम हैं जालंधर में, और जालंधर में आप लोग से आज मुलाकात कराते हैं और रूबरू उनके मुख से ही उनके बारे में हम जानना चाहते हैं। और हमारे बीच में बैठी हैं एक, क्या बताएं, कोई शब्द नहीं है। दीदी आप सुपरिचय आप देंगी हमारे दर्शकों को।
बिल्कुल, बिल्कुल जितेंद्र सर आपके लिए तो बिल्कुल बोलना ही पड़ेगा।
<laughs> जी दीदी।
और जितेंद्र भाई आप यहाँ जलंधर पर पधारे, पंजाब पधारे हैं तो बहुत हमारे लिए सौभाग्य की बात है।
जी दीदी। जी दीदी।
तो मेरा बेस तो वैसे वेट लिफ्टिंग रहा है।
अच्छा।
हाँ जी, वेट लिफ्टिंग से ही मेरे को शक्ति मिली है कि हर गेम के लिए मैं परिफुल हूँ।
जी दीदी। जी।
कि क्योंकि वेट लिफ्टिंग एक ऐसा घर है कि वो सब ताकतफुल है।
अरे।
उसके साथ मेरा टग ऑफ वार में इंटरनेशनल मेडल है, कुश्ती में मैं भारत केसरी हूँ, पावर लिफ्टिंग में मेरा गोल्ड मेडल है इंटरनेशनल में, और पंजा लड़ाने में तो इंडिया के स्ट्रॉन्ग आयरन लेडी चुनी गई हूँ और लेटेस्ट भी अभी चुनी गई थी।
जी। जी दीदी। बाप रे। जी दीदी। अच्छा। <laughs> पंजा लड़ाने में पंजा क्या है?
<laughs> पंजा लड़ाने, पंजा लड़ाने में, हाँ हाँ, ऐसे ऐसे, हाँ।
पंजा ऐसा मतलब ये क्या पंजा देखिए ऐसे मतलब पंजा देख लीजिए। सच्चाई है दोस्तों, ये जो पंजा मैं देख रहा हूँ ये पंजा मतलब ऐसा नहीं कि किसी लेडी का पंजा, लोग लेडीज का पंजा पकड़ने के मतलब ये होता है, लेकिन ये पंजा लेडीज का नहीं है, एक शेर का पंजा है, समझ लीजिए जो हमारे बीच में है एक शेर का ही पंजा है।
बिल्कुल। <laughs> जी। <laughs> जी जी बिल्कुल।
बहुत सारे लेडीज अपने आप को मतलब वो समझती हैं, लेकिन दीदी जो हैं पंजा लड़ाई और बहुत सारे लोगों का मतलब सामना किया है। दीदी आपके मन में ऐसा क्यों आया कि मतलब मुझे एक लेडीज होते कभी डर नहीं लगा कि ये सब करेंगी तो समाज क्या कहेगा, फिर लोग क्या कहेंगे, फिर बहुत सारे लोग होते हैं कि लेडीज ऐसा कर रही, इसमें आप क्या कहना चाहेंगी?
लेडीज़ को गेम करनी चाहिए।
अच्छा।
गेम इसलिए करनी चाहिए कि इसमें डर निकल जाता है।
अच्छा।
जो समाज है ना, दकियानुसी समाज है अपना, एक तो बेटी है, बेटी को जीने नहीं देंगे, बेटी बड़ी होगी इसकी शादी कर दो।
हाँ। जी दीदी। जी। जी। हाँ।
फिर अगर बहू घर में चली जाए तो उसको नौकरानी बना देते हैं कि यही काम करेगी, अगर बीमार पड़ जाए तो बोला ड्रामा करी है।
जी। जी। अच्छा।
अगर बेटी हम लोग इसको पढ़ाते हैं लिखाते हैं नौकरी करवाते हैं तो बहुत सारा समाज के लिए भला हो जाता है, ठीक है?
जी दीदी, जी दीदी।
क्योंकि मैं इन तकलीफ़ों से निकल के आई हूँ।
हाँ।
मेरे घर में मेरे पापा थे, उनको बास्केटबॉल के प्लेयर थे, उनको शौक़ था गेम का।
जी। अच्छा।
उन्होंने जो अपने में शौक़ नहीं पूरा कर पाए, हमारे में किया।
अच्छा।
छोटी सी बच्ची को लेके जाते ग्राउंड में और वहाँ खेलते कूदते रहते और एक बार ऐसा है कि वेट लिफ्टिंग की तरफ रुख चले गया।
हुँ।
नब्बे में मैं वेट लिफ्टिंग शुरू किया। वैसे तो बचपन में गेम करती थी, लेकिन नब्बे नब मतलब मैं तो एट्टी थ्री में मेरा फर्स्ट मेडल आ गया था।
कब से मतलब खेल रहे हैं ऐसे? अच्छा 83 में?
हाँ, मैं ग्यारह साल की थी।
अरे बाप! आपकी ऐज क्या होगी इस समय ये अरे बाप रे!
इस समय फोर्टी एट।
48 देख लीजिए।
फोर्टी एट ईयर्स हो गए।
अच्छा दीदी ल लोग कहते हैं जैसे लेडीज़ को बहुत भिन्न नज़रों से देखते हैं और कहते हैं कि उनका दुनिया चौखट के अंदर ही है और साथ-साथ बस यही मैंने देखा है कि लेडीज़ एक है तो लेडीज़ को सिर्फ़ अ, बड़ा होना है, बड़ा होने के बाद शादी होना है, शादी होने के बाद बच्चे पैदा करना है, बाकी घरेलू काम करना। इस तरह सा मतलब मन में आपको कैसे ख़्याल आया कि नहीं मैं शादी नहीं मुझे करना है, पहले देश के लिए कुछ करना है, कुछ अपने लिए करना इसमें आप क्या कहना चाहेंगे? और लेडीज़ों को क्या और बताना चाहेंगी?
मैं मैं तो ये बताना चाहती हूँ, चलो ठीक है, जो घर गृहस्थ की हमारी माएँ हैं, उन्होंने हमारे को पाल पोस के बड़ा किया है।
जी, जी। जी।
मैं ये कहना चाहती हूँ कि अपनी बेटी को ज़रूर सक्षम बनाइए, वो ज़िंदगी में कभी धोखा नहीं खाएगी, क्योंकि भेड़िए बैठे हैं बाहर, भेड़िए बैठे।
जी। जी, दीदी। जी, दीदी।
मैं एक बात और बताना चाहती हूँ जितेंद्र भाई कि पिछले चार पाँच सालों में मैंने मार्शल आर्ट का कोर्स किया है।
जी, दीदी। जी। हाँ।
किक बॉक्सिंग सिखा रही है बच्चों को।
क्या
मेरा ट्रैक बिल्कुल अलग से हो गया एक, कि वेट लिफ्टिंग और ये पंजा लड़ाने से उसका कोई ताल्लुकात नहीं है।
जी, दीदी। जी, दीदी।
लेकिन फिर भी मैं बच्चों को, खास करके लड़कियों को फ्री ऑफ कॉस्ट मैं जा जा के कॉलेजों स्कूलों में सिखाती हूँ बच्चियों को कि लड़कियाँ धोखा न खाए।
अच्छा।
आजकल देखो कितने कांड हो रहे हैं, निर्भया कांड हुआ, हाथरस कांड हुआ, फिर छोटे छोटे बच्चों के साथ कांड हो रहे हैं। फिर हम लोग कैंडल लेके निकल जाते हैं बाज़ारों में।
दीदी दीदी 1 मिनट मैं यहीं पे आपको ब रोकना चाहूँगा, क्षमा चाहूँगा। जैसे आपने हाथरस कांड बता दिया, निर्भया कांड बता दिया, तो इसमें किसकी गलती है? लड़की की गलती है कि लड़के की गलती होती है?
नहीं, लड़की लड़की होना एक गुनाह नहीं है, उसकी गलती नहीं है बच्चे की। हाँ। अगर अपने फ्रेंड के साथ घूमने भी गई है तो कौन सा गुनाह कर दिया उसने?
अच्छा।
एक लड़की के साथ इतनी पाबंदियाँ क्यों?
हाँ, स्वतंत्र होना चाहिए क्योंकि 70 वर्ष हो गया, सच्चाई है दोस्तों, देश को आज़ाद हुए 70 वर्ष हो गया, लेकिन 70 वर्ष में अब तक लेडीज़ क्यों अपने आप को बाधित समझती है कि मैं बंधी हूँ?
बिल्कुल।
क्यों वो स्वतंत्र नहीं सो क्यों अपना जीवन वो स्वतंत्र होकर क्यों नहीं जीना चाहती है? हर
बेटा अगर अगर बेटा घर से बाहर निकल सकता है दस बजे तक, माँ बाप नहीं पूछते तो कहाँ गया था, तो बेटियों की पाबंदी क्यों?
जी।
बेटियों को भी सक्षम बनाइए, उनके ऊपर इतनी पाबंदी नहीं होनी चाहिए।
हाँ। जी।
मैं तो अपनी बेटी को शेर नहीं बनाऊंगी, मेरे से भी ऊपर जाएगी।
जी। क्या बात है! दीदी अब क्या बताऊँ, आप तो ऐसे-ऐसे शब्द कर रहे हैं कि मैं क्या सवाल करूँ, कोई ज मतलब सवाल ही नहीं है।
हाँ।
लेकिन
और मेरे संपर्क में जो भी बच्ची आएगी और उसको मैं अपना रूप दूंगी उनको।
हाँ। अच्छा।
मैं ये नहीं बोलूँगी बेटी दुब के घर बैठ जाओ, किसी से मार खा लो, किसी से ये नहीं, ईट का जवाब पत्थर से दो, मारो खींच के।
क्या बात! दीदी आपने लोग सोचते हैं मैं घर के लिए करूँगा, मैं अपने ज़िले के लिए करूँगा, मैं अपने स्टेट के लिए करूँ, लेकिन आप पूरे वर्ल्ड यानी कि पूरे भारत की एक शान हैं। तो ये सब कैसे मन में ख्याल आता है कि मैं भारत की शान हूँ और कभी चेहरे पे मतलब वो चीज़ नहीं, जैसे लोग को घमंड हो जाता है मैं भारत के लिए मतलब ये कर होता है कि नहीं, यहाँ पे लोग कुछ भी कर ले थोड़ा सा तो घमंड हो जाता है, लेकिन आपके चेहरे पे ऐसा कुछ नहीं है दीदी कि मैं भारत का शान हूँ, लोग ऐसा कुछ होता है ना?
देखो। नहीं। नहीं, घमंड नहीं, ऐसा है कि देखो घमंड एक ना अहंकार वो रावण में भी नहीं था, रावण को मार दिया था घमंड ने।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा जी।
तो ये भारत भारत माता जो हमारी धरती है, ये तो मेरी माँ है, मैं अपनी माँ के लिए जी रही हूँ, अपनी माँ के लिए कर रही हूँ, है ना?
जी दीदी। अच्छा। अच्छा।
तो ये भारत की ही बेटियाँ हैं, ये सब भारत मेरी माँ की मेरी बेटियाँ हैं ये।
जी। सही बात है। देखिए सच्चाई है कि आ, बेटी किसी को हो, या तो माँ के रूप में होती है या तो बहन के रूप में, एक पत्नी का रूप, यही दो तीन रूप हैं।
जी। जी। जी, जी।
लेकिन उस रूप में दीदी आप तो हर चीज़ से मतलब गुजर चुकी हैं।
जी।
तो दीदी आप भारत के लिए खेलती हैं और भारत कहने में भी मुझे अब क्या बताऊं, कहना भी नहीं चाहिए और कहना भी चाहिए, सच बोलने में मतलब कोई मुझे वो नहीं है।
हुँ।
भारत ही एक ऐसा जैसे कि ऐसे ऐसे लोगों को कभी अपना सितारा नहीं बनाना चाहती, ना ही उनको आगे बढ़ने का कोई अब तक सुविधाएं जो होनी चाहिए वो दे पाती है, दबाती है हमेशा।
बिल्कुल।
जैसे आपने एक सवाल, कुछ पहले आपने एक सवाल बताया था कि आ, मैं गया था मंत्री के पास, खेल मंत्री, चूंकि आप स्पोर्ट्स हैं और खेल मंत्री ने आपके डॉक्यूमेंट को ऐसा कर दिया कि क्या बताएं, मुझे शर्म आती है। और मैं इस वीडियो के माध्यम से उस मंत्री को चाहता भी हूँ कि सतबुद्धि दे भगवान, सतबुद्धि की मैं उस मंत्री को कामना करता हूँ कि ऐसे भारत के लिए जो नारी, अरे जेंट्स को छोड़ो, जो नारी नारी है अपने घर अपने सब कुछ त्याग के भारत के लिए लड़ना चाहती है, भारत के लिए कुछ करना चाहती है। लोग अपने बारे तक अपने तक ही सीमित रहता है, लेकिन इन्होंने पूरे भारत के लिए एक मिसाल कायम किया और उसके बारे में आपने नहीं सोचा। मैं सतबुद्धि की कामना करता हूँ और दीदी आप ऐसे ही चमकते रहिए, मैं तो यही कामना कर रहा हूँ, कोई शब्द भी नहीं है। और आखिरी सवाल दीदी, आप कहाँ कहाँ मतलब खेली हैं, कैसे कैसे खेली हैं?
बहुत जगह खेली है, मेरे को तो गिनती नहीं अभी तक।
अच्छा, <laughs> आप कितने मतलब गोल्ड मेडल या फिर कितना होगा आप तब भी जैसे लगभग <laughs> लगभग बता दीजिए, लगभग।
बहुत सारे हैं, बहुत सारे। हुँ, इस इसकी भी इसकी कोई गिनती नहीं है। आप ये बताओ प- प- देख लो कि 83 में मेरा फर्स्ट बचपन में मेरा मेडल था।
अच्छा।
80 अभी तक मेडल ही आ रहे हैं, इसकी कोई का वो नहीं है।
अच्छा।
मेरी बेटी है 10 साल की अभी, वो भी 6 नेशनल और 2 इंटरनेशनल बॉक्सिंग में खेल चुकी है।
तो क्यों मतलब आप भी हैं और अब बेटी को भी इसमें ला रही हैं?
बिल्कुल, मैंने जो दुख झेले हैं ना, मैं चाहती हूँ मेरी बेटी आगे जा जाके किसी मंत्री के सामने ना खड़ी हो, उसको आत्मनिर्भर बनाना चाहती हूँ।
अच्छा।
जो मेरे साथ जो कांड हुए हैं उस बच्ची के साथ ना हो।
आह, जी। देखिए आत्मनिर्भर हमारे नरेंद्र मोदी जी कहते हैं भाइयों बहनों आत्मनिर्भर हो जाओ, इसको कहते हैं आत्मनिर्भर। आपके कहने से नहीं होता है। प्रधानमंत्री जी आप देश के एक राजा हैं और ऐसी नारी कि आप इनकी आवाज़ को नहीं समझ पाए। और देख लीजिए आत्मनिर्भर इनको कहा जाता है। आपके चिल्लाने से आत्मनिर्भर नहीं बनेंगे, चाहे वो जेंट्स हो चाहे लेडीज़ हो। आत्मनिर्भर तो मुझे खुद से बनना है। अब मूर्ख तो हम हैं कि आपके कहने को, आपकी बात को मानते हैं। क्या दीदी?
जी बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, आप नरेंद्र मोदी बोलते हैं, आपने जब आत्मनिर्भर की बातें कह दी तो वो बोलते हैं कि आत्मनिर्भर बनो, तो कैसे हम आत्मनिर्भर बने?
कैसे कैसे बनेंगे? कहने से नहीं हुआ। मैं घर पे सो रही हूँ, घर में सो रही हूँ, खाना खा रही हूँ, फिर मैं बोलूँगी आत्मनिर्भर कैसे बनूँ यार, जब बाहर नहीं निकलूंगी, कुछ करूँगी नहीं, हाथ पैर नहीं हिलाऊंगी तो कैसे बनूंगी?
उसमें क्या है? हम्म। हम्म। अच्छा, दूसरी चीज़ और, जैसे आज मैं आपके साथ एक वीडियो कर रहा हूँ, अब मेरे पास मोबाइल ना होता, मेरे पास ये वॉइस रिकॉर्डर ना होता, चाहे एक रेडी वाला को ले लीजिए, रेडी लगाता है तो उसके पास एक रेडी होना चाहिए।
जी।
बाकी पकौड़े छनवाए तो पकौड़े बस नाम से छनेगा, कढ़ाई होनी चाहिए, बेसन होने चाहिए।
हाँ, बहुत सारा निर्भर, यस यस, बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप दे कर बोलिए ना कि आत्मनिर्भर। दीदी गलत कर रहा हूँ? ठीक है, आप भारत के लिए लड़ रही हैं तो आपको आत्मनिर्भर, ठीक है, आप आपका आत्मबल है कि मतलब आप आत्मबल से लड़ रहे हैं, लेकिन आपको जो वो होता है, किया जाता है, क्या उसको बोलते हैं?
वेट लिफ्टिंग, हम्म, वो बाहर उठाते वजन उठाते हैं।
हाँ हाँ, जैसे हाँ, व्यायाम करने के लिए जो भी सुविधाएं हैं, तो वो अगर ना दिया जाए आपको तो आप कैसे आत्मनिर्भर बनेंगे?
हाँ हाँ हाँ।
कहने से नहीं होगा, कहीं ना कहीं प्रैक्टिस के लिए कुछ चाहिए ना।
जितेंद्र भाई मैं क्या बताऊं, मैं वही बता रही हूँ आपको, सिस्टम खराब है हमारा।
जी। अच्छा।
सत्तर साल हो गए, पचहत्तर साल हमारे देश को याद हुए, आज भी ऐसे गांव हैं, आज भी ऐसी महिलाएं हैं जो अच्छी सड़कें तो क्या शौचालय को तरस रही हैं।
अरे बाप रे बाप।
ऐसी है लड़कियां, और जिनके साथ अभी भी बलात्कार हो रहे हैं। कहाँ है मेक इन इंडिया? नो, कुछ नहीं है।
हाँ, क्या बात है दीदी।
ये तो बनाना ही पड़ेगा तभी बनेगा।
Make in India and digital India.
Yes, ये बनाने से ही बनेगा, ऐसे नहीं बनेगा।
हाँ? हाँ, ये लेकिन ये तो हमेशा जुबान से कहते हैं।
जैस मैं अपनी मैं अपनी मैं अपनी बेटी की बात कर रही हूँ अभी।
जी।
मेरी लवलीन है, मेरी लवलीन के अभी छः दस साल की उम्र हुई, छः गोल्ड मेडल है। तो मैं अपनी बेटी की ही तरह सब लड़कियों को देखती हूँ, भाई तुम भी आओ मेरे पास, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाऊंगी।
अच्छा। दस मतलब उनकी आयु कितनी है अपनी?
अभी बे, बेटी आई नहीं थी अभी तो छोटी, वो मेरी बेटी है, लव वो बुलाना।
अच्छा, अच्छा। तो दस साल की उम्र में कि, अरे बाप रे बाप, क्या बात।
छः गोल्ड मेडल नेशनल में, और दो इंटरनेशनल थाईलैंड गई है, फिर नेपाल चली गई।
हाँ।
हाँ, और मैं बच्चियों को आवाज़ मार के बोलती सब लड़कियों को, मोबाइल नंबर छोड़ रखे सबके पास, भी मेरे पास आप लोग आओ, मैं सिखाती हूँ आपको।
हम्म। हाँ। हम्म।
मैं एक बेटी को नहीं सिखाना चाहती, सबको सिखाना चाहती हूँ।
हाँ।
जो जो ऐसे कांड हो रहे हैं, ये भेड़िए बैठे ना रास्ते में, शेरनियाँ होनी चाहिए।
जी दीदी, जी दीदी। हाँ, सच्चाई है दोस्तों, इज्जत सबका इज्जत होगा जिस दिन हम
हाँ। और पंजाब में जितेंद्र भाई, मैं हर स्कूल कॉलेज में गई हूँ, सबके पास मेरा विजिटिंग कार्ड है।
हम्म। जी।
और कोई भी आज तक टीचर मैडम साहब ने किसी ने भी ना किसी स्कूल कॉलेज ने किसी ने बोला है कि आप हमारे बच्चों को प्रैक्टिस कराने आओ।
जी। अच्छा, अगर अगर हमारे दर्शक आपसे बात करना चाहे या फिर लेडीज कोई सुनती हो अगर वो करना चाहे तो कैसे आपसे मिलेंगी वो?
हम्म।
कैसे कोई कांटेक्ट नंबर है या?
हाँ बिल्कुल, मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर आपके माध्यम में देना चाहती हूँ, ठीक है।
अच्छा अच्छा अच्छा। अ, जो लेडीज़ अगर बात करना चाहे फिर या फिर कोई तो आप कोई कांटेक्ट नंबर बताएँ जिससे लोग कांटेक्ट कर पाए।
हाँ बिल्कुल। मेरा नंबर है eight two eight four nine three seven eight zero two, इससे मेरा कनेक्ट नंबर है, ये आप बात कर सकते हो मेरे से।
जी। जी। हाँ।
और हर किसी के लिए मैं मैं सुविधा के लिए हूँ, कोई भी स्कूल कॉलेज है, मेरे को आवाज़ मारेगा तो मैं ज़रूर आऊँगी।
देख लीजिए किस क्या बात है। आपको भी और आपके घर में अगर कोई प्रतिभा छुपी हो और चाहती हो कि मैं देश के लिए, कोई घर के लिए नहीं, देश के लिए अगर कुछ करना चाहती हूँ तो दीदी के इस नंबर से, मैं इस नंबर को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। दीदी से कभी भी आप बात करिए और समझ लीजिए कि एक देश की धरोहर और देश की गौरव हमारे बीच में है और हमें और आगे इनको ले जाना है कि एक बार गर्व से हमारे भारत का एक बार और नाम ऊंचा हो कि एक लेडीज़, कहने से नहीं कि आयरन मैन लेडीज़, ये लेडीज़, लेकिन ये तो डायमंड है, इनका कोई मतलब तुलना ही हम नहीं कर सकते हैं कि <laughs> कौन सी है, हम नाम नहीं दे पाएंगे। लेकिन मैं तो यही जानता हूँ कि हीरा को एक जवाहरी तलाश करता है और आज हम हमारे बीच में एक हीरा बैठी है, समझ लीजिए एक डायमंड है और इनकी तुलना हम क्या करेंगे, हम जैसे हज़ारों लोग भी आ जाएं तो बहुत कम पड़ जाएंगे। तो दोस्तों आपने देखा आज हमारे बीच में रही दीदी और पूरे भारत के लिए जो काम करती हैं, भारत के लिए जान देने के लिए तैयार रहती हैं। आपको दीदी एक चीज़ लास्ट सवाल, जैसे नहीं होता है कि अगर मेरी जान चली जाए तो क्या होगा आगे, ऐसा डर नहीं लगता आपको?
नहीं जान नहीं, नहीं डर लगता, क्योंकि मैंने बहुत कुछ कमा लिया।
हाँ।
मैंने ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें आसमान तक हाथ लगा के आई हूँ, अब मेरे को किसी चीज़ की चाहत नहीं। मेरे को ये है कि मेरी बच्चियाँ।
अच्छा, अब डरती नहीं कि मतलब कोई अभी मुझसे मैं इससे कर रहा हूँ, कोई जेंट्स मुझे ऐसे कर दे?
अरे जेंट्स बीसों को लपेट दूंगी अभी भी।
हाँ। <laughs> देख लीजिए, एक लेडीज है लेकिन शेर की तरह गरजती हैं।
ऐसे कैसे?
बहुत अच्छा है।
ऐसे नहीं।
आ, दोस्तों आप लोग ने देखा और दीदी के साथ आज मेरा भी सौभाग्य रहा <laughs> कि ऐसे आ, भारत की गौरव के साथ, भाव भारत की एक गरिमा के साथ मैं बैठा हूँ। और धन्यवाद दीदी, आपने मुझे इतना समय दिया, मैं आपका आभारी हूँ दीदी।
जितेंद्र भाई, मेरा बहुत बहुत सौभाग्य है कि आपके दर्शन हुए, आप हमारे घर पधारे, पंजाब में पधारे, बहुत मोस्ट मोस्ट welcome जी आपका।
<laughs> अरे नहीं नहीं, ठीक ठीक, धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार दोस्तों।
हाँ जी, हाँ ठीक, नमस्कार।